हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास इलेवेंथ का math chapter five complex number and quadratic equation का एक्सरसाइज 5.2 का क्वेश्चन नंबर आज हम लोग थ्री देखेंगे। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में हम लोग को क्या करना है। Convert each of the complex numbers given in question three to question five in the polar form. हम लोग क्या करना है, जो हम लोग का Complex Number गिवन है उसको क्या करना है, कन्वर्ट करना है किसमें, polar फॉर्म में हम लोग को करना, कन्वर्ट करना है। तो चलिए कैसे करेंगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कर रहा है, वन माइनस आई यानी कि वन माइनस आयोटा। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे चलिए देखते हैं। सबसे पहले जो दिया है इसको हम लोग क्या जेड इक्वल टू क्या करेंगे, वन माइनस आई लिख लेते हैं। अब हम लोग का हम लोग क्या करेंगे, इससे कंपेयर कर लेंगे z equal to x plus i y से। तो एक्स क्या हो जाएगा हम लोग का, एक्स इक्वल टू वन हो जाएगा और वाई इक्वल टू क्या हो जाएगा हम लोग का, माइनस वन हो जाएगा। माइनस वन क्यों होगा, देखिए यहाँ पे अगर वन को मल्टीप्लाई कर देंगे आई से तो क्या हो जाएगा, आई ही आएगा, यानी कि हम लोग क्या होगा, माइनस आई। अब यहाँ पे देखते हैं हम लोग जेड इक्वल टू हम लोग का क्या होता है, r cos theta plus I r sine theta. तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, आर निकाल लेते हैं। सबसे पहले हम लोग क्या निकाल लेते हैं, आर का वैल्यू निकाल लेते हैं। कैसे निकालते हैं आर का value, x square plus y square का रूट ओवर। यहाँ पे देखिए एक्स कितना दिया है, वन का स्क्वायर हो जाएगा प्लस वाई कितना दिया, माइनस वन का स्क्वायर हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या करेंगे देखिए, वन का square one plus minus one का स्क्वायर वन हो जाएगा, कितना हो जाएगा, ये रूट टू हो जाएगा। अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे देखिए अब x इक्वल टू हम लोग क्या देखिए अगर इसको हम लोग कंपेयर करें इसको और इसको तो क्या हो जाएगा, इसको इसको कंपेयर करेंगे तो क्या हो जाएगा, x equal to r cos theta और y इक्वल टू क्या हो जाएगा, आर साइन थीटा। इससे इसको कंपेयर किया था हम लोग ने, मैंने जब Introduction इसका कर रहे थे तब मैंने आपको बताया था कि कैसे करते हैं क्या करते हैं, ठीक है। अब x इक्वल टू कितना हम लोग का वन है, आर कितना है रूट टू है, कॉस थीटा, यहाँ y कितना है माइनस वन है, equal to r root two है और यहाँ पे साइन थीटा। यहाँ पे क्या आ जाएगा one by root two equal to cos theta और यहाँ पे क्या आ जाएगा minus one by root two equal to sine theta. अब हम लोग क्या करेंगे देखिए इतना कर लिए, अब हम लोग अल्फा निकाल लेते हैं। अल्फा कैसे निकालते थे, अल्फा इक्वल टू कैसे करते थे, टैन इनवर्स क्या होता था वाई बाय एक्स ना, और मोड लगा रहता था, मोड रहता था। टैन इनवर्स वाई कितना है माइनस वन है, अपॉन मैक्स कितना है वन है, क्या हो जाएगा देखिए मोड मोड है इसीलिए क्या होगा माइनस माइनस साइन हट जाएगा, क्या बचेगा केवल वन बचेगा। अब यहाँ पे क्या इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, देखिए यहाँ पे ध्यान से देखिए इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, tan inverse tan pi by four, यानी कि यहाँ पे इसको हम लोग अब कैसे लिख सकते हैं, यहाँ ध्यान से देखिएगा इसको हम लोग कैसे लिख सकते हैं, टैन इनवर्स और टैन क्या होगा कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा पाई बाय फोर बचेगा, क्या बचेगा पाई बाय फोर।
हम लोग का अल्फा इक्वल टू क्या आ गया, पाई बाय फोर। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा सा यहाँ पे देखिए, अब हम लोग का क्या है, यहाँ पे मैं आपको बना देता हूँ। हम लोग का यहाँ पे क्या होता था, ये एक्स में इधर प्लस होता था, वाई में इधर प्लस होता था, और एक्स में इधर माइनस होता था, और वाई में इधर नीचे में माइनस होता था। तो अब यहाँ पे देखिए हम लोग का क्या है, एक्स क्या है वन है और वाई क्या माइनस है, तो कौन से क्वाड्रेंट में आएगा हम लोग का, देखिए प्लस माइनस है तो कौन से क्वाड्रेंट में आ जाएगा, एक्स प्लस है, एक्स प्लस यानी कि और वाई माइनस है यानी कि फोर्थ क्वाड्रेंट में आ जाएगा। कौन से क्वाड्रेंट में, फोर्थ क्वाड्रेंट में। अब फोर्थ क्वाड्रेंट में आएगा तो हम लोग का क्या होगा, क्योंकि ये कैसा है देखिए one, one comma minus one, तो कौन से क्वाड्रेंट में आएगा हम लोग का, फोर्थ, क्योंकि एक्स इसमें पॉजिटिव होगा और वाई नेगेटिव होगा। अब यहाँ पे देखिए हम लोग इसको जब, जब हम लोग का फोर्थ क्वाड्रेंट में आएगा तो थीटा किसके इक्वल होता है, माइनस अल्फा के इक्वल होता है। अब यहाँ पे देखिए थीटा इक्वल टू क्या आ जाएगा हम लोग का, माइनस, अब यहाँ पे देखिए अल्फा कितना है, पाई बाय फोर, कितना है पाई बाय फोर, यानी कि थीटा हम लोग का क्या आ गया, माइनस पाई बाय फोर आ गया। अब z इक्वल टू क्या हो जाएगा हम लोग का, r cos theta plus I R sine theta. अब इसमें पुट कर देंगे, z इक्वल टू क्या आ जाएगा, आर कितना था, आर आया था हम लोग का रूट टू, आर कितना आया था रूट टू, यही था हम लोग का क्या आर, तो यहाँ पे लिख देंगे r equal to root two cos, और थीटा की जगह में कितना है minus pi by four plus I R कितना है रूट टू साइन, अब यहाँ पे थीटा कितना हो जाएगा माइनस पाई बाय फोर। यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, रूट टू कॉमन बाहर निकाल लेंगे, दोनों में कॉमन आ जाएगा, क्या बचेगा cos, cos minus pi by four plus I sine minus pi by four. ये हम लोग क्या हो जाएगा polar फॉर्म में, और ये हम लोग का आंसर हो जाएगा। सो स्टूडेंट, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.